हेलो एवरीवन, मैं आशा करती हूँ आप सभी ठीक होंगे। मैं काजल धामी आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल Pupil teacher में। मैंने आप लोगों के साथ यहाँ पे KVS PRT का यहाँ पे 30 डेज़ का आप लोगों का सीरीज़ शुरू किया है, जिसके अंदर मैं आप लोगों के साथ kvs का ये जो न्यू सिलेबस आपका आया है, इसके अंदर जो पैडागॉजी हमसे पूछी जा रही है, ये मैं आपके साथ 30 डेज़ में कंप्लीट करने की कोशिश करूँगी। अब देखिए ये जो सीरीज़ है इसका यहाँ पे हम डे टू स्टार्ट करते हैं और जो आपकी यूनिट दे रखी है यूनिट वाइज आपकी क्लासेस हो रही हैं। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं और कहीं ना कहीं अपनी जो तैयारी है वो सेल्फ स्टडी से कर रहे हैं तो इस प्लेलिस्ट को आप जरूर देखिएगा। डिस्क्रिप्शन में मैंने प्लेलिस्ट डाल दी है KVS Pedagogy की, आपको डे वन की वीडियो वहाँ से मिल जाएगी। तो चलिए आज हम यहाँ पे डे टू जो है वो स्टार्ट करते हैं और डे टू जो है वो भी आपका यूनिट वन पे होने वाला है, जो कि है आपका understandingthelearner, यानी कि आप लर्नर को किस तरीके से समझते हैं, इससे रिलेटेड टॉपिक हमें यहाँ पे दे रखा है। अब देखिए डे वन की अगर मैं बात करूं तो उसमें जो आपका वृद्धि, विकास, ग्रोथ, डेवलपमेंट होता है, मैचुरेशन होता है, इसके अलावा इनके जो स्टेजेस होती हैं, इनके प्रिंसिपल्स, ये सभी मैंने आपके कवर कर दिए हैं। और आज हम डे टू के अंदर जो कवर करने वाले हैं वो है आपका developmentaltask. अब देखिए ये जो सिलेबस है आप लोगों को kvs का न्यू सिलेबस आप लोगों को दिया गया है। अगर आप लोगों ने सिलेबस देखा है तो आप उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे तैयारी कर सकते हैं। अब देखिए अगर मैं यहाँ पे developmentaltask की बात करूँ तो ये क्या होता है। देखिए अगर आप अलग-अलग स्टेजेस में जब जाते रहते हो तो आपको हर स्टेज के अनुसार कुछ ना कुछ कार्य यहाँ पे मिलते हैं, कुछ ना कुछ टास्क यहाँ पे मिलते हैं जो कि आपको यहाँ पे समझने हैं। और देखिए यहाँ पे जो developmentaltask है, हम इसे अगर आसान भाषा में देखें तो ये एक तरीके से मिड वे माना जाता है, ये एक तरीके से मार्ग माना जाता है किस किस के बीच में। यहाँ पे आपकी इंडिविजुअल नीड यानी कि जो आपकी खुद की नीड है और जो सोशल डिमांड है यानी कि जो सोसाइटी की डिमांड है और आपकी जो नीड है उसके बीच का एक रास्ता है, उसके बीच का एक मिडवे है। अगर आप इस रास्ते को पार कर लेते हो तो ये टास्क आपका कंप्लीट हो जाता है। तो बेसिकली यहाँ पे आपकी इंडिविजुअल डिमांड से लेकर सोशल डिमांड तक सारी चीज़ें यहाँ पे इंक्लूड की जाती है। इसके अलावा अगर हम यहाँ पे देखें तो देखिए इस टास्क को समझाने के लिए यानी कि developmentaltask यानी कि विकास को लेकर ये जो कार्य है इसको समझाने के लिए यहाँ पे हम लोगों के सामने हमें एक मॉडल को पढ़ना है जो कि किसके द्वारा दिया गया है, हैवी हर्ट्स द्वारा ये दिया गया है। और इन्होंने हमें जो हमारी मेजर स्टेजेस होते हैं उनको छह अलग-अलग स्टेजेस में डिवाइड किया है और छह अलग-अलग स्टेजेस में डिवाइड करने के बाद हर स्टेज के अपने-अपने टास्क यहाँ पे बताए हैं। अब देखिए ये जो टास्क होते हैं ये जब शुरू होते हैं इसके साथ साथ हम लोगों के कुछ यहाँ पे खतरे भी आते हैं यानी कि कुछ यहाँ पे हैजार्ड्स भी आते हैं।
अब आप अगर किसी एक पर्टिकुलर स्टेज में हो और उस स्टेज के जो टास्क है वो कर रहे हो, तो देखिए उस समय कुछ यहाँ पे बाधाएं हैं, कुछ यहाँ पे ऑब्स्टिकल आप लोगों के सामने आते हैं, जैसे कि लैक ऑफ गाइडेंस, यानी कि आपको मार्गदर्शन का जो अभाव होता है ये यहाँ पे देखने को मिलता है। अब देखिए यहाँ पे आप KVS Pedagogy का जो सिलेबस है वो कर रहे हो और अगर आप यहाँ पे तैयारी तो कर रहे हो और आप इस पेपर को क्लियर करना चाहते हो, बट कहीं ना कहीं आपको सिलेबस का सही नॉलेज नहीं है, तो आप इस टास्क को पूरा नहीं कर पाओगे, यानी कि सिलेबस कंप्लीट नहीं कर पाओगे। तो यहाँ पे माना गया है कि किसी भी developmentaltask को पूरा करने के लिए उसके सामने कुछ खतरे उत्पन्न होते हैं जिसको आपको क्या करना है, ओवरकम करना है, जैसे कि लैक ऑफ गाइडेंस। अब देखिए मार्गदर्शन सबका होना चाहिए और मार्गदर्शन अगर आपका सही होता है तो आप उस टास्क को अच्छे से कर पाओगे। इसके अलावा अगला है पुअर हेल्थ। अब देखिए यहाँ पे आप किसी भी चीज़ को सीखने के लिए तत्पर हो, किसी चीज़ को सीखना चाहते हो, अब ये जॉब चाहते हो, बट कहीं ना कहीं आपका जो स्वास्थ्य है आपका साथ नहीं देगा, तो आप उस टास्क को पूरा नहीं कर पाओगे, आप तैयारी नहीं कर पाओगे और तैयारी जो नहीं करेगा उसका यहाँ पे सिलेक्शन कैसे होगा। तो देखिए एक और यहाँ पे हज़ार जो है ये देखने को मिलता है। इसके अलावा है लैक ऑफ अपॉर्चुनिटी। अब देखिए आपको अवसर मिलना चाहिए। अब अवसर में क्या चीज़ आ जाती है, जैसे कि वैकेंसी। अगर आप यहाँ पे तैयारी कर रहे हो और आप काबिल भी हो इस पेपर को क्लियर करने के लिए, बट जैसे कि आप देख सकते हैं KVS की वैकेंसी चार साल बाद आई है, जिसकी वजह से क्या हुआ, कई सारे कैंडिडेट की जो एज है, एज लिमिट वो हो गई। इसके अलावा 2018 में जब पेपर हुआ था तब वहाँ पे सीटैट के अपेयरिंग कैंडिडेट को भी अलाउ किया गया था, बट इस बार नहीं किया गया। अगर आपको अपॉर्चुनिटी ही ना मिले, अगर आपको अवसर ही ना मिले, तो आप अपने आप को यहाँ पर उस टास्क के लिए यहाँ पे एक तरीके से काबिल आप साबित नहीं कर पाओगे। इसके अलावा अगला है लो इंटेलेक्चुअल लेवल, यानी कि एक तरीके से जो बौद्धिक स्तर होता है अगर किसी का कम हो। अब देखिए लो इंटेलेक्चुअल लेवल में आप अगर किसी टॉपिक को समझ रहे हो, आपने बहुत कोशिश की बट आपको समझ में ही नहीं आ रहा, अगर आपको टॉपिक और कॉन्सेप्ट ही अगर क्लियर नहीं है तो आप उसके क्वेश्चन कैसे बना पाओगे। जैसे कि फॉर एग्जांपल बाकी चीज़ों में तो आप याद करके काम चला लोगे, अगर आप मैथ्स के कोई क्वेश्चन कर रहे हो और मैथ्स में जैसे कि ज्योमेट्री का कोई क्वेश्चन कर रहे हो, आपने थियोरी का पूरा कॉन्सेप्ट समझ लिया, बट अगर आप उसको अलग से अच्छी तरीके से उसके अंदर जो डिटेल बातें हैं वो नहीं समझ पा रहे, तो कहीं ना कहीं आप उनके क्वेश्चंस कैसे कर पाएंगे, सीधा सीधा थियोरी तो आएगी नहीं। तो यहाँ पे लो इंटेलेक्चुअल लेवल भी जो है वो developmentaltask को यहाँ पे अफेक्ट करता है। इसके अलावा है लैक ऑफ मोटिवेशन। अब देखिए यहाँ पे होता क्या है, जब कोई भी वैकेंसी आती है हम लोग बहुत ज़्यादा मोटिवेटेड होते हैं कि हाँ ये हम लोगों को पढ़ना है और इस बार ये क्लियर करना है, बट क्या होता है कि जैसे फॉर्म फिलअप होते हैं उसके पंद्रह बीस दिन बाद क्या होता है कि यहाँ पे आपका मोटिवेशन जो है यहाँ पे डाउन होता रहता है। आपको एक शॉर्ट एग्जाम्पल दूंगी, अगर आप ये वीडियो कुछ टाइम बाद देखो।
आप ये चीज़ देखना, अगर आप प्लेलिस्ट सेक्शन में देखेंगे ये पेडागॉजी की वीडियो, स्टार्टिंग के वीडियोस में बहुत ज़्यादा व्यूज़ आते हैं, फिर धीरे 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 व्यूज़ आपके क्या होते हैं ऊपर के अकॉर्डिंग यहाँ पे कम होते रहते हैं। इसका रीज़न क्या है? वीडियोस में एक तरीके से क्वालिटी एक रीज़न हो सकता है, बट दूसरा रीज़न यहाँ पे एक आपका मोटिवेशन भी होता है। अब आप अगर मोटिवेटेड ही नहीं हो, आपने स्टार्टिंग तो कर दी कि भाई जोर शोर से हम करेंगे, बट अगर आप फाइनल एंड तक नहीं जाएंगे तो आपकी जो तैयारी है वो अच्छी नहीं हो पाएगी। तो ये कुछ आपके developmentaltask हैं जो कि आपको यहाँ पे सीखने हैं। अभी मैं आपके साथ developmentaltask डिस्कस करूंगी और developmentaltask के दौरान ये आपके कुछ हैजार्ड्स, कुछ आपके खतरे यहाँ पे देखने को मिलते हैं। अब चलिए यहाँ पे हमें हैवी हर्ट्स द्वारा ये जो मॉडल दिया गया है जिसके अंदर हमें छह अलग अलग स्टेजेस दे रखे हैं, उन छः के छः स्टेजेस को जरा डिटेल में डिस्कस करते हैं और हर स्टेज के अंदर क्या-क्या टास्क हमें परफॉर्म करने को मिलते हैं वो हम डिस्कस करेंगे। तो देखिए अगर आप यहाँ पे KVS Pedagogy का सिलेबस देखें तो उसमें दे रखा है developmental task and challenges. Challenges तो यही हो गए कि आपके सामने ये सारे चैलेंज आते हैं। अब देखिए ये आपके developmentaltask क्या है अलग अलग स्टेजेस के अनुसार वो हम कवर करते हैं। अब चलिए हम आगे बढ़ते हैं और अब मैं आप लोगों के साथ यहाँ पे एक एक स्टेजेस को डिस्कस करने वाली हूँ जो कि हमें हैवी हर्ट्स द्वारा दिया गया है। और देखिए इन्होंने हर स्टेज को लेके यहाँ पे बच्चे को किस तरीके के developmentaltask यानी कि कार्य को यहाँ पे पूर्ण करना पड़ता है ये हमें यहाँ पे डिटेल में बताया। और इन्होंने जो हमें पहला स्टेज बताया वो था आपका शैशवावस्था और प्रारंभिक बचपन यानी कि इन्फेंसी एंड अर्ली चाइल्डहुड इन्होंने पहला स्टेज बताया। अब देखिए इसमें जो बच्चे का एज ग्रुप होगा वो यहाँ पे बर्थ से लेकर सिक्स इयर्स तक होगा। इसके अंदर बच्चा क्या-क्या चीज़ें सीखता है ये यहाँ पे बताया गया। अब देखिए सबसे पहले तो यहाँ पे जब बच्चा यहाँ पे दस से लेकर बारह महीने का होता है यानी कि लगभग एक साल के आसपास, वो धीरे-धीरे वॉक करना सीखता है यानी कि चलना सीखना वो एक तरीके से टास्क मानते हैं। साथ ही साथ यहाँ पर वो धीरे-धीरे आपका छः महीने बाद ये बोला जाता है कि सॉलिड को इंट्रोड्यूस करवाओ, यानी कि यहाँ पे बच्चा क्या कर रहा है, ठोस आहार लेना यहाँ पे सीख रहा है। ये भी एक तरीके से बच्चे के लिए टास्क होता है। अब देखिए शुरुआत में उसको वो चीज़, कई बच्चे क्या होता है कईयों को वो चीज़ पचती नहीं है तो यहाँ पे दिक्कत भी होती है और यहाँ पे बच्चे के लिए ये सारी चीज़ें टास्क का ही काम कर रही हैं। अब देखिए इसके अलावा अगला है लर्निंग टू टॉक। अब देखिए धीरे धीरे बच्चा क्या है जब सात आठ महीने का होगा कुछ कुछ शब्दों को बलबलाता है और उसका लगभग एक साल के बाद यहाँ पे क्या करता है एक एक सिंगल सिंगल शब्द जो है वो बोलना शुरू करता है। तो यहाँ पे जब बच्चा बोलना सीख रहा है ये भी बच्चे के लिए क्या है, ये भी बच्चे के लिए एक टास्क का यहाँ पे काम कर रहा है। इसके अलावा यहाँ पे क्या है कि हमारी शारीरिक स्थिरता जो है बच्चे के अंदर प्राप्त होती है, यानी कि बच्चे की बॉडी में धीरे-धीरे बैलेंस आना शुरू होता है। शुरुआत में क्या होता है जब छोटा सा बच्चा होता है आपको बहुत प्यार से उसे पकड़ना होता है, क्यों? क्योंकि उसको अपनी गर्दन तक में भी सपोर्ट नहीं होता। उसकी गर्दन भी अगर आप ढंग से नहीं पकड़ोगे तो उसकी गर्दन भी किसी भी तरफ झूल सकती है। तो क्या होता है धीरे-धीरे यहाँ पे शारीरिक स्थिरता भी यहाँ पे प्राप्त होती है। इसके अलावा धीरे-धीरे जब बच्चा बड़ा हो रहा होता है तब यहाँ पे लिंग भेद यानी कि यहाँ पे सेक्स डिफरेंस भी बच्चा यहाँ पे सीखता है। अब देखिए ये सारी चीज़ें कब आती हैं, ये सारे टास्क जो है ये बच्चे के यहाँ पे शैशवावस्था और प्रारंभिक बचपन यानी कि इन्फेंसी और अर्ली चाइल्डहुड के बीच में ये पूरे हो रहे होते हैं। अब देखिए इनको याद करने की जरूरत नहीं है आपको। बेसिकली क्या है कि ये स्टेजेस कौन-कौन से हैं और इनका एज ग्रुप आप याद कर लीजिए। जैसे कि हैवी हर्ट्स ने यहाँ पे छह अलग-अलग स्टेजेस दिए जो कि अभी मैं एक-एक करके आपके साथ डिस्कस कर रही हूँ और इनके पॉइंट्स आपको याद करने की जरूरत नहीं है। फॉर एग्जाम्पल अगर इनके पॉइंट्स को आपको रिकॉल करना है तो किसी छोटे बच्चे को जो कि आपके घर में है उसको आप इमेजिन कर सकते हो कि वो इतने महीने में था तो क्या परफॉर्म करता था। तो इस तरीके से आपके ये पॉइंट्स अपने आप ही आपके माइंड में क्लियर होते जाएंगे। अब चलिए, I hope पहला जो स्टेज है ये आपको क्लियर हुआ होगा। अब मैं आपके साथ दूसरा स्टेज डिस्कस करती हूँ जो कि यहाँ पे developmentaltask उस टॉपिक के हम कवर करेंगे। अब हम डिस्कस करते हैं यहाँ पे दूसरे स्टेज को। तो देखिए यहाँ पे जो दूसरा स्टेज रखा गया वो रखा गया आपका मिडिल चाइल्डहुड, यानी कि जो मध्य बचपन होता है इसके यहाँ पे बात की गई, जो कि अगर आप देखेंगे तो 6 से लेकर 12 वर्ष तक यहाँ पे लगभग देखा जाता है। अब देखिए इसके अंदर बच्चे को किस तरीके के टास्क जो हैं ये परफॉर्म करने होते हैं और किस तरीके के टास्क को बच्चा परफॉर्म करता है उसको जरा देखिए। अब देखिए मध्य बचपन तक आते आते यहाँ पे मिडिल चाइल्डहुड तक बच्चा आते आते यहाँ पे जो शारीरिक कौशल होते हैं यानी कि जो फिजिकल स्किल होते हैं उसको वो बहुत अच्छे से सीख जाता है। जैसे कि अगर आप बॉडी में बैलेंस की बात करें तो यहाँ पे बच्चे साइकिलिंग वगैरह बहुत अच्छे से कर लेते हैं, कई बच्चे स्केटिंग वगैरह बहुत अच्छे से कर लेते हैं। तो इस तरीके से आपका जो फिजिकल स्किल होता है, जो शारीरिक कौशल होते हैं यहाँ पे आते आते आपके और ज़्यादा डेवलप हो जाते हैं और ज़्यादा ये विकसित हो जाते हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें तो देखिए यहाँ पे जो बच्चा होता है अपने साथियों के साथ घुलना मिलना सीख जाता है। यहाँ पे जो बॉयज़ और गर्ल्स के अलग अलग ग्रुप बनने लग जाते हैं और वो अपने ग्रुप के साथ साथ अपने जेंडर के अकॉर्डिंग गेम्स जो है यहाँ पे खेलते हैं। जैसे कि बॉयज़ जो है वो क्रिकेट वगैरह खेलते हैं, लड़कियों को आपने जनरली देखा होगा वो घर घर खेलना, छुपन छुपाई, ये सब चीज़ें देखने को मिलती हैं यहाँ पे जो मध्य बचपन होता है मिडिल चाइल्डहुड के अंदर। इसके अलावा अगर हम यहाँ पे देखें तो देखिए यहाँ पे आते आते इस स्टेज तक आते आते बच्चों के अंदर विवेक यानी कि कॉन्साइंस, इसके अलावा बच्चों के अंदर नैतिकता जो होती है, जो मोरालिटी होती है, इसके बारे में हमें कोलबर्ग ने अपनी नैतिक विकास का सिद्धांत भी दिया है जो कि हम आगे की वीडियोस में कवर करेंगे। साथ ही साथ वैल्यूज यानी कि जो मूल्य होते हैं, जो कौशल होते हैं वो भी विकसित होते हैं। साथ ही साथ अगर हम देखें तो कुछ यहाँ पे ऐसे सॉलिड चीज़ों को लेके यहाँ पे कंजर्वेशन, संरक्षण का ज्ञान भी बच्चे को आ जाता है, जिसके बारे में जीन पियाजे भी बताते हैं, वो हम पियाजे की थियरी में डिस्कस करेंगे। साथ ही साथ यहाँ पे जो टास्क देखने को मिलता है, यहाँ पे जो डेवलपमेंट देखने को मिलता है, वो यहाँ पे फंडामेंटल स्किल, कुछ आपके मौलिक जो कौशल होते हैं वो और ज़्यादा निपुण हो जाते हैं बच्चे के। जैसे कि बच्चा रीडिंग बहुत अच्छे से कर पाता है, बच्चा चीज़ों को लिखना बहुत अच्छे से सीख पाता है, बच्चा यहाँ पे कैलकुलेशन जो है वो बहुत अच्छे से कर लेता है। तो ये कुछ टास्क होते हैं जो कि मध्य बचपन के अंदर देखने को मिलते हैं, यानी कि मिडिल चाइल्डहुड के अंदर देखने को मिलते हैं, जो कि आपका 6 से लेकर 12 वर्ष के बीच में देखा जाता है।
अब चलिए आगे की जो चार और स्टेज है, दो स्टेज हमने कवर कर ली, चार और जो स्टेज है वो भी हम कवर करते हैं। अब मैं आप लोगों के साथ यहाँ पे तीसरा जो स्टेज है वो डिस्कस करती हूँ, जो कि है एडोलेसेंस, जो कि हम किशोरावस्था के नाम से भी जानते हैं। अब देखिए इस पे यहाँ पे जो kvs की पेडागॉजी का सिलेबस है उसके अंदर अलग से ही एक टॉपिक दे रखा है जिसको हम आने वाली वीडियो में डिटेल में देखने वाले हैं। एडोलेसेंस के चैलेंजेस, एडोलेसेंस के एक तरीके से जो प्रोसेस होता है, इसके बारे में डिटेल से एक वीडियो आएगी। बट यहाँ पे किस तरीके के टास्क जो हैं वो परफॉर्म करने को मिलते हैं वो हम डिस्कस करते हैं। तो देखिए एडोलेसेंस एक ऐसा टाइम होता है बच्चे की लाइफ का जिसके अंदर बहुत सारे चेंजेस बच्चे को देखने को मिलते हैं। तो देखिए यहाँ पर जो आपके चेंजेस देखने को मिलते हैं उसके अकॉर्डिंग ही यहाँ पे टास्क जो है वो बन जाते हैं। और एडोलेसेंस का जो पीरियड होता है इसको यहाँ पे टीनेज या फिर टीनेजर्स भी बोलते हैं। तो देखिए ये आपका तेरह से लेकर अठारह वर्ष यहाँ पे बताया गया है। अब यहाँ पर अगर हम देखें तो टास्क की अगर हम बात करें तो यहाँ पे जो बच्चा होता है यहाँ पे मैस्कुलिन यानी कि जो मर्दाना और फेमिनिन यानी कि जो स्त्री की जो सामाजिक भूमिका है ये समझने लग जाता है कि आपका सोशल रोल यहाँ पे क्या है, आप किस चीज़ के लिए यहाँ पे बने हो। साथ ही साथ यहाँ पे अगला क्या है कि इस स्टेज में क्या होता है कि बच्चा अब नाइन्थ से ट्वेल्थ क्लास तक के बीच का होता है, तो यहाँ पर बच्चा जो है वो अपने फ्यूचर प्लान्स करने लग जाता है, यानी कि अपने सब्जेक्ट वो इसी तरीके से सिलेक्ट करेगा आगे फ्यूचर में पढ़ने के लिए जिससे उसको यहाँ पे क्या मिले, व्यवसाय मिले, उसको यहाँ पे जॉब मिले। तो यहाँ पे वो सिलेक्शन भी करता है और अपने आप को प्रिपेयर भी करता है। आजकल तो बच्चे जो है वो एट्थ नाइन्थ क्लास से ही सोच लेते हैं कि हमें फ्यूचर में ये बनना है और उसी तरीके से जो सब्जेक्ट है वो क्लास टेंथ में ऑप्ट करते हैं। तो देखिए यहाँ पे जिस तरीके का आप सब्जेक्ट चूज करते हो उस तरीके से आपका फ्यूचर उस डायरेक्शन में चला जाता है। इसके अलावा अगर हम बात करें तो देखिए यहाँ पे बच्चा जो है अपने शरीर का जो बनावट होता है, जो उसकी फिजिक होता है, उसको पहले तो वो एक्सेप्ट करता है। शुरुआत में उसको बहुत दिक्कत होती है क्योंकि उसके बॉडी में जो एकदम से हार्मोनल चेंजेस आते हैं वो उसे दिक्कत कर रहे होते हैं, बट धीरे धीरे वो एक्सेप्ट करता है इस चीज़ को और कहीं ना कहीं अपनी बॉडी को इफेक्टिवली एफिशिएंटली वो यूज़ करता है, वो किस चीज़ के लिए यहाँ पे बना हुआ है। I hope ये जो टास्क हैं जो एडोलेसेंस पीरियड में देखने को मिलते हैं, जो आपको परफॉर्म करने होते हैं। इसके अलावा यहाँ पे कल्चरल वैल्यू की अगर मैं बात करूँ, जो सांस्कृतिक मूल्य होते हैं, साथ ही साथ जो सोसाइटी को लेके जो सोशलाइजेशन बच्चे का होता है, समाजीकरण होता है, वो यहाँ पे और ज़्यादा डिटेल में यहाँ पे देखने को मिलता है। तो ये कुछ टास्क हैं जो बच्चे को एडोलेसेंस यानी कि किशोरावस्था के स्टेज में यहाँ पे देखने को मिलते हैं। अब चलिए जो तीन और यहाँ पे स्टेज हैं उसको जरा हम कवर करते हैं। अब मैं आप लोगों के साथ फोर्थ स्टेज जो है ये डिस्कस करने वाली हूँ, जो कि आपका है अर्ली चाइल्डहुड, जिसे हम अब मैं आप लोगों के साथ यहाँ पे फोर्थ स्टेज डिस्कस कर रही हूँ जो कि है अर्ली अडल्टहुड यानी कि प्रारंभिक वयस्कता। अब देखिए इसमें जो आपको टास्क देखने को मिलते हैं वो आपके एज ग्रुप के अकॉर्डिंग है। इसमें जो एज ग्रुप है यहाँ पे 19 से लेकर 30 वर्ष तक के लोग यहाँ पे आते हैं। हालांकि हम जो भी यहाँ पे प्रिपरेशन कर रहे हैं हम इसी एज ग्रुप में आपका बिलोंग करते हैं मैक्सिमम कैंडिडेट। अब देखिए यहाँ पे क्या होता है, इस एज ग्रुप में आप जो अपना लाइफ पार्टनर है इसका चयन करते हैं सबसे पहले, यानी कि सिलेक्ट करते हैं अपने यहाँ पे लाइफ पार्टनर का, और साथ ही साथ जिन्होंने लाइफ पार्टनर को सिलेक्ट नहीं किया होता वो अपना क्या करते हैं, वो अपना यहाँ पे क्या कर रहे होते हैं, इसके ऑल्टरनेटिव वो अपना फ्यूचर के लिए जो जॉब है वह व्यवसाय है वो सिलेक्ट कर रहे होते हैं। अब देखिए कई लोग क्या करते हैं, ये दोनों चीज़ें ऑल्टरनेटिव तरीके से चल रही होती है, उनके लाइफ में पर्सनल लाइफ में चीज़ें अलग चल रही होती है, प्रोफेशनल लाइफ में चीज़ें अलग चल रही होती है। तो क्या है ये ये एक तरीके से टास्क हैं जो कि आपको इस स्टेज के अंदर करने को होते हैं। अब देखिए यहाँ पे अगर आप अपना लाइफ पार्टनर सेलेक्ट करते हैं तो उसके साथ अपनी फैमिली बनाते हैं। तो देखिए यहाँ पे आप परिवार शुरू करते हैं, एक परिवार तो आप पहले से जिसके साथ बिलोंग कर रहे हो और एक अपने जीवन साथी के साथ यहाँ पे एक नया परिवार यहाँ पे शुरू करते हो। और देखिए इसी एज ग्रुप में यहाँ पे देखा जाता है कि आपको घर को भी मैनेज करना है। अभी तक क्या था, अभी तक पेरेंट्स के अंडर हम थे, अब क्या है हमारा खुद की अपनी फैमिली है तो हमें अपने घर को भी यहाँ पे मैनेज करना है। इसके अलावा देखिए रियरिंग चिल्ड्रन, जो कहीं ना कहीं ये टास्क बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट वन है, जिसमें आप देख सकते हैं कि यहाँ पे बच्चों का पालन पोषण होता है। अब देखिए स्टार्टिंग का फेज़ जो होता है काफ़ी डिफिकल्ट होता है, और अगर आप इस फेज़ में हो और साथ में प्रिपरेशन फेज़ में है तो आप मेरी बात यहाँ पे समझ सकते हैं कि दोनों चीज़ों को मैनेज करना, दोनों चीज़ों को एक तरीके से टास्क के फॉर्म में लेना भी बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट है। तो ये कुछ आपके टास्क होते हैं जो कि हम लोगों को यहाँ पे अर्ली अडल्टहुड यानी कि प्रारंभिक वयस्कता के अंदर देखने को मिलते हैं। और देखिए ये बहुत कॉमन कैरेक्टर हैं जो कि आप अपनी डे टू डे लाइफ से रिलेट कर सकते हैं। और जैसे कि मैंने कहा, बस ये आप स्टेजेस के नाम याद कर लीजिए, और स्टेजेस के नाम अगर आपको याद होते हैं तो इनके कैरेक्टर अगर आप एक या दो बार पढ़ेंगे तो भी आपका ये काम बन जाएगा। अब चलिए दो और स्टेज रह गए, उनको भी जरा मैं कवर करती हूँ। अब हम समझते हैं मिडिल एज के बारे में। तो देखिए मिडिल एज को हम मध्य आयु के नाम से भी जानते हैं। अब देखिए इस स्टेज की अगर मैं बात करूं, ये जो स्टेज है आपका 30 से लेकर 60 वर्ष तक होता है। अब देखिए आप यहाँ पे समझ सकते हैं कि इस एज ग्रुप तक आते आते हर कोई चाहता है कि वो अपनी लाइफ में स्टेबल हो जाए, यानी कि उसके पास एक अच्छा घर हो, अच्छी गाड़ी हो, उसके जो फैमिली मेम्बर हैं वो एक स्टेबल लाइफ जिए, उसके जो बच्चे हैं वो अच्छे स्कूल्स में जाएं। तो बेसिकली यहाँ पे क्या है कि यहाँ पे हर कोई लग जाता है कि वो अपना जो इकोनॉमिक स्टैंडर्ड है, यानी कि जो उसका आर्थिक स्तर है वो आपका जीवन का अच्छा करते रहे, और साथ ही साथ उसका वो रखरखाव करना चाहता है, यानी कि जो इकोनॉमिक स्टैंडर्ड उसने बनाए रखा है वो चाहता है कि आगे की लाइफ में भी वो इसी तरीके से बना रहे।
इसके अलावा अगर हम देखें तो इस एज ग्रुप के जो लोग होते हैं वो कहीं ना कहीं सोसाइटी को ज़्यादा यहाँ पे एक तरीके से वैल्यू करते हैं और सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी को वो निभाते रहते हैं। कहीं ना कहीं अगर हम एक पेरेंट्स बन जाते हैं और उसके बाद हमारी फैमिली होती है तो हमारे ऊपर जो रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। इस एज ग्रुप में रहते रहते हर कोई चाहता है कि उसके जो बच्चे हैं वो सेटल हो जाए कहीं ना कहीं, और कहीं ना कहीं यहाँ पर उसके बच्चों को एक अच्छी लाइफस्टाइल मिले, वो ये सब चीज़ें चाहता है। तो यहाँ पर हमें इस तरीके के टास्क जो हैं ये देखने को मिलते हैं, क्योंकि 60 साल के बाद क्या है कि लाइफ में हर कोई चाहता है कि वो रिटायर हो जाए। 60 साल बाद ये होता है कि हमारी जो फिजिकल स्ट्रेंथ है वो भी कम होती है। अब देखिए यहाँ पे आजकल के लाइफस्टाइल के अकॉर्डिंग तो यहाँ पे देखा गया गया है कि 40 से 45 साल के जब हम हो जाते हैं तभी हमारा जो एक तरीके से फिजिकल स्ट्रेंथ है वो कम होता चला जाता है। तो यहाँ पे ये सारे तरीके के टास्क जो है इंसान को फेस करने को मिलते हैं। अब चलिए जो लास्ट स्टेज है वो हम यहाँ पे कवर करते हैं। अब मैं आप लोगों के साथ यहाँ पे लास्ट स्टेज को डिस्कस करना चाहूँगी जो कि आपका वृद्धावस्था कहलाता है, यानी कि जो हमारा ओल्ड या फिर लेटर मैच्योरिटी कहलाता है। अब देखिए ये जो आपकी अवस्था होती है ये 60 वर्ष से लेकर जब तक आपका जीवन रहेगा तब तक ये आपका देखने को मिलती है। अब देखिए इस एज ग्रुप के लोग अब चाहते हैं कि उन्होंने लाइफ में बहुत काम कर लिया है, अब वो चाहते हैं कि वो लाइफ में आराम करें। अब देखिए 60 वर्ष बाद यहाँ पे हमें रिटायरमेंट मिल जाता है अपनी जॉब स्पेस से। तो देखिए यहाँ पे क्या होता है कि धीरे धीरे इस स्टेज तक आते आते जो हमारा जो फिजिकल स्ट्रेंथ होता है, एक तरीके से शारीरिक जो हमारी क्षमता होती है किसी भी कार्य को करने की, वो हमारी डिक्रीज होते चली जाती है। हम किसी भी काम को बहुत एनर्जेटिक तरीके से नहीं कर पाते, ये ज़्यादातर लोगों में देखा गया है। और साथ ही साथ यहाँ पे क्या है कि 60 वर्ष बाद हम लोगों को रिटायरमेंट मिल जाता है हमारे काम से, और कहीं ना कहीं देखिए जब तक आप रिटायरमेंट में नहीं होते हो तब तक आपको फुल सैलरी मिलती है, और रिटायरमेंट के बाद क्या होता है कि हमारी जो इनकम होती है वो भी रिड्यूस हो जाती है। तो कहीं ना कहीं चीज़ें यहाँ पे बहुत ज़्यादा लिमिट हो जाती है, और कहीं ना कहीं हम लोगों को हेल्थ इशू होता है तो बहुत सारे काम तो हम वैसे भी नहीं कर पाते। हम लोग ये एक्सपेक्ट करते हैं अपनी फैमिली से कि वो हमारी अब टेक केयर करें, और कहते हैं ना कि जैसे बच्चे होते हैं वैसे हम बुढ़ापे में बन जाते हैं कि हम बहुत जल्दी चीज़ों से इरिटेट हो जाते हैं, हमें चीज़ें उसी समय चाहिए जो जब वो हम मांग रहे हैं। अब देखिए इसके अलावा क्या होता है कि हमारा जो जीवन साथी जो बना था, अब इस एज ग्रुप में क्या होता है कि उनमें से किसी ना किसी की डेथ पहले हो जाती है तो दूसरे को यहाँ पे इस चीज़ को फेस करना पड़ता है, और ये यहाँ पे थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक होता है। और उसके बाद यहाँ पे जो उनकी थोड़े बची हुई जो स्ट्रेंथ होती है वो भी पहले से डिक्रीज हो जाती है, क्योंकि देखिए लाइफ में तुम्हारे जो लाइफ पार्टनर होता है उसका एक अलग रोल होता है। तो ये सारी चीज़ें आपको लेटर मैच्योरिटी यानी कि वृद्धावस्था में देखने को मिलता है।
अब देखिए ये सारे आपके जो स्टेजेस थे ये हमें यहाँ पे छह स्टेजेस में यहाँ पे बताया गया कि हम हमें कौन-कौन से developmentaltask करने पड़ते हैं अपनी पूरी लाइफ के दौरान। हम जब से पैदा हुए हैं तब से हमारे एक तरीके से वृद्धावस्था तक, और यहाँ पे हमारा developmentaltask का जो टॉपिक है ये कंप्लीट होता है। साथ ही साथ जो developmentaltask के दौरान जो चैलेंजेस हमें फेस करने को मिलते हैं वो मैंने स्टार्टिंग में यहाँ पे डिस्कस किए थे। अब चलिए कुछ क्वेश्चन मुझे इस टॉपिक के मिले हैं जो कि मैं आपके साथ डिस्कस करना चाहती हूँ ताकि आपका ये टॉपिक अच्छे से समाप्त हो। इसके अलावा अगर आप KVS PRT की सेल्फ स्टडी कर रहे हैं तो KVS PRT के यहाँ पे जो नोट्स हैं यहाँ पे कंप्लीट यहाँ पे आप लोगों के बनाए गए हैं। आप इस नंबर पे व्हाट्सअप कर सकते हैं अगर आपको ये नोट्स पेड फॉर्म में यहाँ पे चाहिए। तो चलिए आज की इस वीडियो में हम मैं थियोरी कंटेंट यहीं पे वाइंड अप करती हूँ। अब कुछ क्वेश्चंस हैं जो कि इस टॉपिक से बेस्ड हैं जो कि अब आपको दिखेंगे, जो कि हम सॉल्व करते हैं ताकि आपका ये टॉपिक अच्छे से समअप हो सके। और डे थ्री में मैं आप लोगों से मिलूंगी अगले टॉपिक के साथ जिसमें आप जरूर यहाँ पे बने रहिएगा। और अगर आपने डे वन वाली क्लास नहीं देखी तो वो आपको डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट मिल जाएगा KVS Pedagogy करके, वो जरूर देखिए, क्योंकि देखिए अगर इंसान कंटिन्यूटी में रहता है तो चीज़ें उसे अच्छे तरीके से क्लियर होती हैं। अब चलिए मैं आप लोगों से मिलूंगी अगली वीडियो में। अब डायरेक्ट आपको यहाँ पे क्वेश्चंस दिखेंगे जिनको हम सॉल्व करते हैं। चलिए मैं आप लोगों के साथ यहाँ पर जो developmentaltask टॉपिक हमने किया, जो विकासात्मक कार्य का ये टॉपिक किया, इसके कुछ एमसीक्यू मैं आपके साथ डिस्कस करना चाहती हूँ जो कि आपसे kvs परीक्षा में, इसके अलावा यूपी टेट के अंदर, यहाँ पे हमें एच टेट के अंदर अलग-अलग टेट एग्जाम में जो पूछे गए हैं उनके कुछ क्वेश्चन कॉम्बिनेशन में लेके आई हूँ जो developmentaltask से संबंधित थे, ताकि आपको ये टॉपिक अच्छे से क्लियर हो पाए। तो चलिए पहले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं और पहला क्वेश्चन हम लोगों के सामने, हल्का सा मैं इसे स्क्रीनशॉट कर देती हूँ। अब देखिए यहाँ पे ये जो क्वेश्चन पूछा गया है वो ये है, which of the following task is not a developmental task of later childhood, यानी कि निम्नलिखित में से कौन सा कार्य यहाँ पे बाद का जो बचपन होता है इसके विकासात्मक कार्य का नहीं है। तो देखिए यहाँ पे लेटर चाइल्डहुड के अंदर आप क्या चीज़ नहीं करते ये पूछा गया है। पहले में यहाँ पे बोल रखा है लर्निंग टू टॉक, यानी कि बातचीत करना सीखना। देखिए बातचीत करना तो आप पहले ही स्टेज में सीख जाते हो, तो ये वाला ऑप्शन यहाँ पे नहीं होगा। अगर आपने वीडियो को ध्यान से देखा है तो मैंने छह अलग-अलग स्टेजेस बताए जिसमें शुरुआत में ही आप यहाँ पे बात करना, चलना सीखते हो और लेटर चाइल्डहुड तक आप ये सब चीज़ें सीख चुके होते हो। इसके अलावा देखिए यहाँ पे आपके जो फिजिकल स्किल है, यानी कि जो शारीरिक कौशल को यहाँ पे विकसित करना, ये यहाँ पे देखा जाता है। इसके अलावा यहाँ पे अपने ये जो बोल रखा है learn to get along with age mate, मतलब अपने सह साथियों के साथ घुलना मिलना, ये भी यहाँ पे सीखा जाता है। और फंडामेंटल स्किल जो मौलिक कौशल होते हैं ये भी आपके जो लेटर चाइल्डहुड होता है इसमें सीखा जाता है। तो देखिए यहाँ पे हमसे पूछा गया था कि इनमें से कौन सा विकासात्मक कार्य जो है ये बाद के बचपन में नहीं देखा जाता। तो देखिए आप क्या बोलेंगे, बात करना सीखना, क्योंकि ये पहले ही सीख चुके होते हैं, यानी कि लर्निंग टू टॉक जो है ये पहले ही हम लोगों ने सीख लिया होता है। अब चलिए हम अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आप यहाँ पे देख सकते हैं, क्वेश्चन नंबर टू आप लोगों की स्क्रीन में है। अब इस क्वेश्चन में क्या बोल रखा है, which of the following developmental task is not appropriate for late childhood, यानी कि निम्नलिखित में से कौन सा उत्तर बाल्यावस्था के लिए यहाँ पे उपयुक्त नहीं है। तो देखिए फिजिकल स्किल आपका सीखना, यानी कि जो आपके यहाँ पे मैंने अभी आपके साथ डिस्कस किया था जो शारीरिक कौशल होता है ये यहाँ पे आपका सीखा जाता है, तो ये नहीं होगा क्योंकि नॉट वाले ऑप्शन को ढूंढना है। अब देखिए यहाँ पे अगले ऑप्शन में है अचीविंग अ मैस्कुलिन और फेमिनिन सोशल रोल। अब देखिए मैस्कुलिन और फेमिनिन सोशल रोल यहाँ पे लेट चाइल्डहुड में नहीं सीखा जाता, ये अडोलेसेंस यानी कि किशोरावस्था में सीखा जाता है। तो देखिए इस क्वेश्चन का यही ऑप्शन सही होगा, यानी कि एक पुरुष या स्त्री के सामाजिक भूमिकाओं को प्राप्त करना ये किशोरावस्था में होता है, क्योंकि यहाँ पे नॉट वाले ऑप्शन को देखना है इसीलिए यही होगा। साथ ही साथ थर्ड ऑप्शन है अचीविंग पर्सनल इंडिपेंडेंस, यहाँ पे व्यक्तिगत स्वतंत्रता प्राप्त करने की बात की गई है, ये भी उत्तर बाल्यावस्था में आ जाती है। साथ ही साथ अपने सह उम्र के साथियों के साथ खेलना या उनके साथ संबंध बनाना, यहाँ पे आपका एक तरीके से उनके साथ नई नई चीज़ें सीखना, ये भी यहाँ पे किया जाता है। तो देखिए इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है आपका दूसरा ऑप्शन। अब देखिए अगले क्वेश्चन को जरा डिस्कस करते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड आपके सामने यहाँ पे बोल रखा है कि डेवलपमेंट के, विकास के कौन से काल को यहाँ पे दबाव और तनाव यानी कि स्ट्रेस और स्ट्रोम कहा गया है। तो देखिए एक ऐसा पीरियड, एक ऐसा काल जिसमें हमारे अंदर सबसे ज़्यादा परिवर्तन देखने को मिलता है, उसमें सबसे ज़्यादा तनाव और सबसे ज़्यादा आपका दबाव होगा। तो देखिए ऐसा कौन सा स्टेज है, तो आप कहेंगे ये है आपका अडोलेसेंस यानी कि किशोरावस्था। ये क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा आसान है और ये जो स्टेटमेंट है स्ट्रेस एंड स्ट्रोम की, ये किसके द्वारा दी गई है, ये आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा। ये क्वेश्चन नंबर थ्री था। अब चलिए मैं आप लोगों के साथ यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फोर जो है ये मैं आपके साथ डिस्कस करती हूँ। यहाँ पे बोल रखा है among the following which is not a developmental task, यानी कि निम्नलिखित में से कौन सा विकास के कार्य नहीं है। अब देखिए विकास यानी कि अगर हम डेवलपमेंट की बात करें तो ये हमारे आगे बढ़ने यानी कि ग्रोथ की बात ही करता है, यानी कि हम कुछ ना कुछ नया सीखेंगे, हम कुछ ना कुछ नया करेंगे। अगर आप ऑप्शन को देखें तो एक सेकेंड ऑप्शन यहाँ पे है कि यहाँ पे क्या बोल रखा है कि आप बढ़ते हुए सीमित चीज़ों को सीखेंगे। तो देखिए सीमित तो यहाँ पे नकारात्मक तौर पे ये बात बोली गई है। जब आप यहाँ पे वृद्धि यानी कि ग्रोथ की बात करते हो, बढ़ने की बात करता है और विकास भी यहाँ पे आगे बढ़ने के लिए बोला जाता है। तो देखिए यहाँ पे अगर आप सारे ऑप्शन को पढ़ेंगे कि कॉम्प्लेक्स प्रोसेस को सीखना, जटिल प्रक्रिया सीखना, ये सही है। साथ ही साथ प्रोग्रेसिव सीरीज में आपके जो बॉडी में चेंजेस होते हैं यानी कि परिपक्वता के साथ जो हमारे शरीर में जो बदलाव होते हैं, जो प्रगतिशील बदलाव होते हैं, उसको समझना ये भी सही है। और यहाँ पे डिफ्रेंशिएशन यानी कि आप चीज़ों को यहाँ पे उनमें विभिन्नता आप ये देख सको, आप समझ सको, ये भी सही है। तो देखिए इस क्वेश्चन का कौन सा करेक्ट आंसर होगा, यहाँ पे सेकंड जो ऑप्शन है ये करेक्ट आंसर होगा। अब चलते हैं हम अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये क्वेश्चन नंबर फाइव आपके सामने है। इस क्वेश्चन में बोल रखा है which of the following developmental task associated to pre school, यानी कि निम्नलिखित में से कौन सा विकासात्मक कार्य पूर्व स्कूली बचपन से जुड़ा हुआ है। अब देखिए स्कूल में ही आपको रिटायरमेंट तो मिलेगा नहीं, तो ये ऑप्शन तो हो नहीं सकता। इसके अलावा यहाँ पे आप रिलेशन यानी कि अपने पार्टनर वगैरह के साथ रिलेशन तो अभी बनाओगे नहीं, वो तो शादी वगैरह के बाद लगभग यहाँ पे 20 साल के बाद ये चीज़ स्टार्ट होती है, ये पीरियड 20 से 30 का माना जाता है। और साथ ही साथ यहाँ पे आपका एज मेट के साथ आप टाइम स्पेंड करना, ये भी यहाँ पे इतना सही नहीं बैठेगा। यहाँ पे क्या है, यहाँ पे आप कॉन्सेप्ट सीखोगे और साथ ही साथ उनको यहाँ पे एक तरीके से नाम देने में सक्षम होंगे, यानी कि कुछ नया सीख रहे हो, यहाँ पे ये चीज़ देखी जाएगी। इस क्वेश्चन का सेकंड जो ऑप्शन है ये करेक्ट आंसर है। अब चलते हैं हम अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आपके सामने सिक्स। इस क्वेश्चन में बोल रखा है which of the following hazards is related to physical hazards, इनमें से कौन सा खतरा आपके भौतिक खतरे से जुड़ा हुआ है। अब देखिए भौतिक खतरा क्या होता है, जो आपका फिजिकल अपीयरेंस होता है। और फिजिकल अपीयरेंस को लेके देखिए कहीं ना कहीं क्या होता है कि हम कैसे दिख रहे हैं, इसके लिए हमारे मन में ही झिझक होती है कि मैं ये पहन के जाऊंगा तो लोग मेरे बारे में क्या बात करेंगे, इस तरीके से हम लोगों के माइंड में चीज़ें घूम रही होती है। तो ये एक तरीके से ऑकवर्डनेस कहलाता है। यहाँ पे इमोशन, सोशल और कोग्निशन यानी कि संज्ञानान संज्ञानात्मक और भावनात्मक और सामाजिक पक्ष नहीं माना जाएगा। ये कहीं ना कहीं फिजिकल हैजार्ड्स क्या है कि हम कैसे दिख रहे हैं, हमें लोग एक्सेप्ट करेंगे या नहीं करेंगे, हमारी बात को सुनेंगे या नहीं सुनेंगे, हमें ग्रुप में लेंगे या नहीं लेंगे। तो ये फिजिकल अपीयरेंस का ये जो प्रॉब्लम है ये हमारे दिमागी खेल है और ये हमें ऑकवर्ड बनाता है। I hope ये क्वेश्चन आपको क्लियर हुआ होगा। अब चलते हैं हम अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आप यहाँ पे देख सकते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन आपके सामने है। In which development will task do people adjust to retirement will and reduce income. अब देखिए यहाँ पे बोल रखा है कि विकासात्मक कार्य में यहाँ पे रिटायरमेंट और घटती आय किससे सम्मिलित है। अब देखिए रिटायरमेंट आपके अडोलेसेंस में तो मिलेगी नहीं, अर्ली चाइल्डहुड यानी कि प्रारंभिक बाल्यावस्था में भी नहीं मिलेगी, मध्य बाल्यावस्था में भी नहीं मिलेगी। जब आप परिपक्व हो जाओगे यानी कि 60 साल बाद हमें यहाँ पे रिटायरमेंट मिलती है। तो इस हिसाब से यहाँ पे फोर्थ जो ऑप्शन है ये करेक्ट आंसर है। आई होप ये क्वेश्चन आपको क्लियर हुए होंगे और इस वीडियो में इतना ही। और अगर आप यहाँ पर KVS Pedagogy के लिए आप परेशान हो रहे हैं तो इस सीरीज़ में आप बने रहिए, बहुत सारी चीज़ें आपकी इसी तरीके से क्लियर होते जाएंगे और बहुत सारी चीज़ें हम सीखते चले जाएंगे। और देखिए यहाँ पे developmentaltask के 7-8 क्वेश्चन लेने का रीज़न ही यही है, इस टॉपिक के हमें इतने क्वेश्चन मिले, जिस टॉपिक के जितने ज़्यादा क्वेश्चन होंगे उतने ज़्यादा क्वेश्चन यहाँ पे रिवाइज कराने की कोशिश की जाएगी। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। ये डे 2 था और डे 1 अगर किसी ने भी नहीं देखा तो डिस्क्रिप्शन में KVS Pedagogy की वीडियो देखिए, आपको डे 1 की वीडियो मिल जाएगी। इस वीडियो में इतना ही। अब मैं आपसे मिलती हूँ अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। Bye bye, take care.